नमस्कार, मैं astrologer, numerologist, vastu consultant Sarita Gupta आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के। कुंभ राशि जो भचक्र की ग्यारहवीं राशि है और ऐसे व्यक्ति जो है उनका स्वभाव कैसा होता है और साल 2022 उनके लिए कैसा रहेगा ये जानेंगे और छोटे-छोटे उपाय जो उनको करने हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। कुंभ राशि वाले व्यक्ति जो है अपने आसपास की दुनिया को सुधार कर उसे रहने लायक यानी एक अच्छी जगह बनाना पसंद करते हैं, यानी आसपास के लोगों का बहुत ख्याल रखते हैं, दूसरों की कमियां भी इनको पता चल जाती है और उनको एक सुधार ला करके उनको लिए लाभकारी देते हैं। ये लोग जो है अपने साथ जो है अपनी सारी जिम्मेवारियां अपने कंधों पर ले लेते हैं, यानी अपने घर के मुखिया चाहे भले ही ना हो, छोटे व्यक्तियों पर तो अपने घर का पूरा भार जो है अपने पर लेके रखते हैं। सच्चे अर्थों में जो है इंसानियत के गुण इनके अंदर होते हैं, उन्नतशील और आधुनिकता के विचारों पर चलते हैं और जल्दी ही दूसरे लोग भी इनके साथ जुड़ जाते हैं और एक बेहतर समाज बनाने के प्रयास में लग जाते हैं। और इनकी मित्रता का दायरा भी काफ़ी बड़ा होता है। सोशल सर्कल ही में जो है ये अपने आप को जो है आगे हेड की भूमिका ये निभाते हैं। साथ साथ जो है ये दूसरों का ख्याल भी रखते हैं। इनका जो स्वामी ग्रह वो शनि है। शनि ग्रह इनको जो है बहुत लाभकारी रहता है। शनि ग्रह के साथ साथ ये काम थोड़ा देर से बनते हैं पर जो इनकी योजनाएं हैं बहुत सफल रहती हैं। तो चलिए जानते हैं साल 2022 इनके लिए कैसा रहने वाला है। लंबे समय से जो आप योजनाएं बना रहे हैं वह अब संभव है कि उन पर अमल करने का समय आ गया है। पैसे की आवक आपके उत्साह में इजाफा करेगी और यही नहीं, जीवन साथी और माता-पिता का प्रेम भी आप पर बना रहेगा। संतान को लेकर थोड़ी चिंता हो सकती है, परंतु थोड़ा सा उन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार या नौकरी जो भी करते हैं दोनों में ही पैसों में आपके लिए साल उत्तम लेकर के आएगा समय। नए रास्ते खुलेंगे, पैसा आने के नए जरिए भी बनेंगे। साथ ही किसी को अगर उधार दिया गया पैसा है तो वह भी वापसी मिलने के योग बन रहे हैं। प्रॉपर्टी में निवेश के लिए यह समय उचित है और इस समय आप कोई प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। परिवार की बात करें, प्रेम की बात करें तो प्रेम संबंधों वालों को पारदर्शिता बरतने की आवश्यकता है। कोई भी चूक जो है संबंधों में खटाई डाल सकती है। जिनका अभी तक विवाह नहीं हुआ है उनके लिए अच्छे विवाह प्रस्ताव आ सकते हैं, उनकी बात आगे बढ़ सकती है। सगाई रोका या किस तरह का कार्यक्रम भी बन सकता है। किसी धार्मिक या सामाजिक कार्यक्रम में आपको भाग लेने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके जो है जीवन साथीगत कोई अनबन चल रही है तो वह भी दूर होगी। आर्थिक स्थिति की बात करें तो धन कमाने के साथ साथ भविष्य के लिए संचित करने की भी जो है आपको करना होगा। फिजूल खर्ची पर नियंत्रण रखें। नौकरी पेशा लोगों को भी नए अवसर मिलने के योग बन रहे हैं, अवसरों का भरपूर लाभ उठाएं। शिक्षा व करियर की बात करें तो छात्रों के लिए मेहनत वाला समय हो सकता है।
लेकिन अच्छी बात है कि आपकी मेहनत बेकार नहीं जाने वाली। अगर लगातार काम करेंगे, मेहनत से काम करेंगे तो सफल भी होंगे और आपके साथ साथ जो धैर्य आपके साथ चलता है वो धैर्य आपके प्रयासों में निरंतरता बनाए रखेगा और भरपूर जो है आप अपने समय का सदुपयोग कर पाएंगे। जो लोग लॉ या मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं उन लोगों के लिए, छात्रों के लिए विशेष रूप से सफलता दिलाने वाला समय है। प्रेम संबंधों में मिठास बनी रहेगी, जीवन साथी को पूर्ण समय दे पाएंगे, विवाह योग्य जीवन साथी की प्राप्ति होगी। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाह रहे हैं तो इसके लिए भी आपका समय उत्तम है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से यह समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। हालांकि मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं, लेकिन जो किसी लंबी बीमारी से परेशान चले आ रहे थे व्यक्ति, उन्हें साल के अंत तक इस बीमारी से राहत मिलने के संभावना है। खान पान के प्रति लापरवाही ना बरतें, बाहर का खाना जहां तक हो सके अवॉइड करें। नियमित योग, प्राणायाम व ध्यान करने से लाभ के योग बनेंगे। क्या छोटे-छोटे उपाय करें, आइए जानते हैं। गरीबों को दान पुण्य करने से लाभ होगा। कंबल दान कर सकते हैं उनको, आप कोई जो है उनको खाने पीने के लिए कोई वस्तुओं का दान कर सकते हैं, पैसा उनको नहीं देना है। खाने में अपने मुख्य भोजन में आप शनिवार के दिन कोशिश करें उड़द की दाल और काले चने जो खाएं, और साथ ही आप ये उड़द की दाल, काले चने और काले तिल का आप दान भी करें। आपके लिए शुभ दिशा है पश्चिम दिशा, बहुत शुभ है और उस दिशा में आप अगर कोई काम करते हैं, वहाँ बैठते हैं ऑफिस के लिए, तो आपके लिए वो शुभ रहेगा। शुभ रंगों की बात करें तो शुभ रंग है हरा, नीला और काला। शुभ अंक आपके बनते हैं four, eighteen, thirteen, seventeen, twenty two और ट्वेंटी सिक्स। चार, अठारह, तेरह, सत्रह, बाईस और छब्बीस है। पक्षियों को दाना डालने से लाभ होगा। थोड़ा सा कोयला जो है आप बहते जल में आप थर्सडे के दिन या शनिवार के दिन बहा दें, उससे भी लाभ की संभावनाएं बढ़ जाएंगी और आपका जो भी कार्य अटक रहा है वह आपका पूरा होगा। 2022 आपकी खुशियों में इजाफा करेगा। साल 2022 में आपको 2021 की कमियां दूर करने का मौका मिलेगा और जो भी आपकी कमियां या रह गई हैं उसको सुधार करके आप अपने जो है अपने कार्यों में सफलता प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।